Hello friends, good morning to all of you. Welcome back to Hindi class. मैं अंकिता परमार आपके सामने फिर से एक बार उपस्थित हूँ। फ्रेंड्स, आज हम इकाई नंबर सात खाना खजाना का अभ्यास करेंगे। आप लोगों ने भाग एक का अभ्यास किया है। मित्रों, यह एक चित्रपाठ है। आप लोगों ने इकाई नंबर एक यातायात और इकाई नंबर चार सोच अपनी अपनी चित्रपाठ का अभ्यास किया। चित्र के माध्यम से हमने वर्णन करना सीख लिया है। आप लोगों ने भाग एक में इस इकाई में आने वाले चित्र, रसोई घर का चित्र का वर्णन आप लोगों ने सीखा है। तो आज हम इकाई नंबर सात खाना खजाना में अभ्यास के प्रश्नों की चर्चा करेंगे। प्रश्न नंबर एक से लेकर प्रश्न नंबर पाँच तक के प्रश्न की हम आज चर्चा करने वाले हैं दोस्तों। आप लोग चर्चा में शामिल होंगे? अरे वाह, वेरी गुड, बड़े ही समझदार है आप, गुड। तो हम सबसे पहले इकाई का पूर्व अभ्यास कर लेंगे, एक बार ज्ञान प्राप्त कर लेंगे और उसके बाद हम अभ्यास के प्रश्नों की ओर आगे बढ़ेंगे। ओके दोस्तों, आप लोग तैयार हो तो चलो हम अभ्यास की शुरुआत करते हैं। ओके फ्रेंड्स, इकाई नंबर सात खाना खजाना चित्रपाठ। फ्रेंड्स, इस इकाई का साहित्य प्रकार है चित्रपाठ और चित्रपाठ का मतलब होता है कि चित्र के माध्यम से वर्णन करना। यहाँ आपको एक चित्र दिखाई दे रहा है, दिखाई दे रहा है ना? तो फ्रेंड्स, चित्र को ध्यानपूर्वक देखकर हमें पता चलता है कि यह किसका चित्र है, बताइए। वेरी गुड, यह चित्र रसोई घर का है। चित्र में माता क्या कर रही है? माता रसोई बना रही है। गैस के एक चूल्हे पर कुकर और दूसरे चूल्हे पर क्या रखा है? तवा रखा हुआ है और तवे में रोटी है। माता रोटी बेल रही है। पास में पानी का मटका पड़ा है, कहाड़ी में आटा पड़ा है, थाली में सेकी हुई रोटियां पड़ी है। नज़दीक में बैठा हुआ लड़का खाना खा रहा है। दादी माँ के हाथ में किताब है, वह कुछ पढ़ रही है। टोकरी में फल और सब्जियां पड़ी हैं।
दूसरे खाने में डिब्बे हैं। दूसरी अलमारी के डिब्बों में अचार, तेल, दाल और मिर्च मसाले हैं। थाली, कप, गिलास, केटली यानी कि किटली आदि भी दिखाई दे रहे हैं। रसोई घर की एक खिड़की है, उसमें से बादल दिखाई दे रहा है। मित्रों, आप लोगों ने ये भाग एक में माहिती प्राप्त की है, मगर फिर भी हमने यहाँ फिर से पुनरावर्तन किया है, जिससे आप लोग ज़्यादा माहितगार हो सको। फ्रेंड्स, चित्र के आधार पर अभ्यास में प्रश्न नंबर एक दिया है। अब हम उसकी ओर आगे बढ़ेंगे। अभ्यास प्रश्न एक, चित्र देखकर प्रश्नों के उत्तर दीजिए। मित्रों, हमने चित्र का अवलोकन किया और उस चित्र के माध्यम से हमें प्रश्नों के उत्तर देने हैं। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए शुरुआत करते हैं। सवाल नंबर एक, माता रसोई घर में क्या कर रही है? देखिए, चित्र आपको दिखाई दे रहा है, दे रहा है ना? तो यहाँ माता क्या करती हुई दिखाई दे रही है? वेरी गुड, माता रसोई घर में रसोई बना रही है। माता रोटी बेल रही है। प्रश्न दो, दादी माँ क्या कर रही है? फ्रेंड्स, चित्र में आप देख सकते हो दादी माँ क्या करती दिखाई दे रही है आप लोगों को। पुस्तक लेकर कुछ पढ़ती दिखाई दे रही है। प्रश्न तीन, लड़का क्या कर रहा है? आपको चित्र में लड़का क्या करता दिखाई दे रहा है? गुड, लड़का खाना खा रहा है। विद्यार्थी मित्रों, हमने यहाँ पहले, दूसरे और तीसरे प्रश्न की चित्र का अवलोकन करके चर्चा की। अब प्रश्न नंबर चार से नौ तक के प्रश्न हम मौखिक चर्चा करेंगे और इसके उत्तर आपको स्वयं लिखने होंगे। नंबर चार, रसोई घर में कौन-कौन से बर्तन हैं? मित्रों, आपके घर में भी कई सारे बर्तन होंगे, तो आपको अपने रसोई घर में बर्तन देखने हैं और यहाँ आपको उसके नाम लिखने हैं। जैसे रसोई घर में मटका, थालियाँ, डिब्बा, चम्मच, जार, कुकर, गिलास, केटली आदि सारे बर्तन हमें दिखाई देते हैं। तो इसका उत्तर आपको खुद लिखना है। नंबर पाँच, टोकरी में कौन सी सब्जियाँ और कौन से फल हैं? तो आपको यहाँ चित्र में दिखाई नहीं दे रहा होगा प्रॉपर, क्योंकि यह चित्र है। आपने तो कई सारे सब्जी और फल देखे हैं, देखे हैं ना? तो आप इस उत्तर में कोई भी सब्जी और फल के नाम लिख सकते हो, जैसे कि टोकरी में आलू, लौकी, भिंडी, फूल गोभी यानी कि फ्लावर आदि सब्जियां और अंगूर, सेब, केला आदि सारे फल दिखाई दे रहे हैं। सवाल नंबर सात, अलमारी के डिब्बे में क्या-क्या है? फ्रेंड्स, आपको इस डिब्बे में क्या-क्या दिखाई दे रहा है? तो उसमें अचार, तेल, दाल और मिर्च मसाले हैं। आपके रसोई घर में भी क्या-क्या है तो वो भी आप यहाँ पे लिख सकते हो। प्रश्न आठ, आपके रसोई घर में क्या-क्या है जो इस रसोई घर में नहीं है? तो आपको सबसे पहले अपने रसोई घर में क्या-क्या और कौन-कौन सी वस्तु है, कौन-कौन सी चीज़ें हैं वो देखनी है और उसके बाद इस प्रश्न का उत्तर आपको लिखना है। खिड़की से बाहर क्या दिखाई दे रहा है? खिड़की से बाहर बादल दिखाई दे रहे हैं। माटा कहाँ बैठी है? तो इस प्रश्न का उत्तर भी आप स्वयं लिखेंगे। प्रश्न दो, क्या पसंद है क्या नहीं? योग्य खाने में सही का निशान करो। मित्रों, आपको यहाँ चीज़ का चित्र यानी कि चित्र दिखाई दे रहे हैं, आपको उसका नाम लिखना है। आप कैसे खाओगे? मज़े से खाओगे, खाना पड़ेगा कि बिल्कुल भी नहीं खाओगे, वो यहाँ पे आपको सही का निशान करना है। ओके दोस्तों, अब हम चित्र को ध्यानपूर्वक देखकर उसका नाम देखेंगे। मित्रों, यह किसका चित्र है? करेला का चित्र है, जो स्वाद में कैसा लगता है? कड़वा लगता है। आप इसको किस प्रकार खाओगे वो आप निशान लगाओगे। दूसरा है सेब यानी कि सफरजन। तीसरा चित्र है आम, जो आप लोगों ने बड़े मज़े से खाए होंगे, है ना मित्रों? यानी आप लोगों को आम पसंद होंगे। आगे हैं, अरे मेरे मुंह में तो पानी आ गया, जलेबी पसंद है आप लोगों को, कैसे खाएंगे वो आप यहाँ पे लिखेंगे। ये तो आप सभी को प्रिय है। आइसक्रीम, यमी, मुझे भी प्रिय है, मैं तो मज़े से खाऊंगी। तो इस प्रकार आप यहाँ पे कैसे खाओगे वो आप निशान करोगे।
प्रश्न तीन, तुमने अपने रसोई घर में माँ या पिताजी को खाना पकाते हुए देखा होगा। देखा है ना? तो ज़रा बताओ, वो कैसे बनाते हैं? नंबर एक, बेसन से पकोड़ा। बेसन के पकोड़े आप लोगों को पसंद है ना? अभी बारिश के मौसम में तो बहुत मन करता है पकोड़े खाने का, है ना? तो वो पकोड़े कैसे बनाते हैं? तलकर, सेक कर या उबाल कर कैसे बनाते हैं? गुड, उसको तल कर बनाते हैं। नंबर दो, गेहूं से रोटी। आप सब्जी और रोटी खाते हैं ना, तो वो किससे बनती है? तो गेहूं से बनती है, यानी कि गेहूँ, गेहूँ रोटली। आपने लोगों ने देखी है किस प्रकार मम्मी बनाती है? सेक कर। वेरी गुड। नंबर तीन, दूध से चाय। आप लोग चाय पीते हो ना, तो चाय किस प्रकार बनाते हो? कैसे बनती है चाय? उबाल कर, उबाल कर बनती है ना। प्रश्न चार, चित्र में माँ को खाना बनाते हुए दिखाया गया है। क्या खाना बनाना केवल माँ का ही काम है? माँ का काम है केवल मित्रों? नहीं ना। तो बताओ और कौन-कौन खाना बना सकते हैं? आपको ये स्वयं लिखना है दोस्तों। प्रश्न पाँच, नीचे दिए गए चित्र को देखकर कहानी बनाइए। यहाँ आपको चार चित्र दिखाई दे रहे हैं और चित्र के माध्यम से अब हम कहानी बनाएंगे। पहले चित्र में आपको दो लड़के झगड़ा करते दिखाई दे रहे हैं। दूसरे चित्र में एक लड़के के हाथ में लकड़ियों का गट्ठर, यानी कि बहुत सारी लकड़ी एक साथ है, समूह में है, तो वो गट्ठर कहलाती है। तो लकड़ियों का गट्ठर है। उनके पिताजी कुछ उनसे कह रहे हैं। तीसरे चित्र में दोनों लड़के के हाथ में लकड़ी है और दोनों ने तोड़ी हुई है। चौथे चित्र में बहुत सारी लकड़ियाँ उन लोगों के हाथ में हैं और वे लोग अपने पिताजी से बातें करते दिखाई दे रहे हैं। तो फ्रेंड्स, अब हम इस कहानी का अभ्यास शुरू करेंगे। कहानी का शीर्षक है एकता में बल। बल यानी कि शक्ति, ताकत। कमलपुर नामक एक गांव था। उसमें एक बूढ़ा किसान रहता था। उनका नाम रामू चाचा था। रामू चाचा खेती करते थे। उनके दो बेटे थे। वे दोनों आपस में झगड़ते रहते थे। रामू चाचा यह देखकर बहुत चिंतित थे। उन्होंने अपने बेटे को बहुत समझाया, पर उन पर इसका कोई असर नहीं हुआ।
एक दिन रामू चाचा को इस समस्या का एक उपाय सूझा। उन्होंने अपने दोनों बेटों को बुलाया। बड़े बेटे को लकड़ियों का एक गट्ठर, यानी कि बहुत सारी लकड़ी एक साथ लाने के लिए कहा। रामू चाचा ने दोनों को गट्ठर खोलकर एक एक लकड़ी तोड़ने के लिए कहा। दोनों लड़कों ने बड़ी आसानी से एक एक लकड़ी तोड़ डाली। अब दोनों बेटों को लकड़ियों का गट्ठर बारी बारी से तोड़ने को कहा। दोनों लड़कों ने खूब ताकत लगाई, पर वे लकड़ियों का गट्ठर नहीं तोड़ सके। रामू चाचा ने उन्हें सीख देते हुए कहा, तुम दोनों मिलजुल कर रहोगे तो मजबूत बनोगे और लड़ते रहोगे तो कमज़ोर बनोगे। उसी दिन से दोनों भाई मिलजुल कर रहने लगे। रामू चाचा की खुशी का ठिकाना न रहा। इस कहानी से हमें सीख मिलती है कि हमें आपस में मिलजुल कर रहना चाहिए, हमें झगड़ा नहीं करना चाहिए। आपको भी अपने भाई बहन से, अपने मित्रों से, अपने सगे संबंधियों के साथ आपस में प्रेम भाव से रहना चाहिए, क्योंकि एक साथ मिलजुल कर रहेंगे तो हमें ताकत बनेगी, एकता बनेगी और कोई भी व्यक्ति हमें अलग नहीं कर सकेगा। इसी प्रकार हम कमज़ोर नहीं बनेंगे। तो हमें मिलजुल कर रहना चाहिए। यही सीख हमें इस कहानी से मिलती है।
फ्रेंड्स, हमने इस वीडियो में अभ्यास के प्रश्न नंबर एक से लेकर प्रश्न नंबर पाँच तक की चर्चा की। मैं आशा करती हूँ कि आपको इस प्रश्नों की संपूर्ण समझ आ गई होगी। पीडीएफ के माध्यम से मैं आपको होमवर्क भेजूंगी। वीडियो देखकर आप होमवर्क करिएगा। नई इकाई में हम जल्दी ही वापस मिलेंगे। तब तक के लिए बाय, टेक केयर।